प्रश्नावली एक दशमलव एक, प्रश्न नंबर सेवन। यह प्रश्न है, निम्नलिखित परिमेय संख्याओं को आरोही क्रम में लिखिए। आरोही क्रम अर्थात बढ़ते हुए मान के क्रम में। तो इसमें चार प्रश्न है, मैं एक प्रश्न लेता हूं, कोई एक बी नंबर ले रहा हूं, ये seven B, four by five minus two by seven minus one by two और माइनस वन बाई थ्री। इसे हमें आरोही क्रम में अर्थात बढ़ते हुए क्रम में अर्थात असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। तो पहले हमें यह जानना होगा इसमें कौन बड़ा है कौन छोटा है। तो इसके लिए हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे कि इनके हरों को, जो इनके हर हैं उनको समान करेंगे। सभी का हर हम देख रहे हैं अलग है तो तुलना करना संभव नहीं है, तो इसके हर को हम पहले समान करेंगे। तो हर समान करने के लिए हमें इन सभी हरों का लॉसो निकालना होगा, यानी एलसीएम निकालना होगा। तो हम एलसीएम निकालने की कोशिश करते हैं, फाइव, सेवन, टू और थ्री। हम देख रहे हैं कि कोई भी ऐसी छोटी संख्या नहीं है जिससे कम से कम दो में पूरा पूरा भाग लगे। तो इसका लॉस हो जाएगा five into seven into two into three और ये हो जाएगा हमारा टू हंड्रेड टेन अर्थात दो सौ दस। अब आइए हम सभी के हर एक समान करते हैं, यानी सभी का हर हमें टू हंड्रेड टेन यानी दो सौ दस बनाना है।
पहली संख्या हमारी है four by five equal to four by five. अब इस फाइव को हम कितने से मल्टीप्लाई करें कि 210 हो जाए। आ, तो क्या करेंगे हम फाइव से टू हंड्रेड टेन में भाग देंगे। नहीं, उसकी जरूरत नहीं है, हम यहां ऊपर में देखते हैं जो शॉर्टकट हमारा जो तरीका है। फाइव था ना, फाइव को छोड़ दे रहे हैं, फाइव को छोड़ दिया हमने। अब ये जो बच गया इसको हम मल्टीप्लाई कर ले रहे हैं। सेवन टू जा फोर्टीन, फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू, तो ये हमारा यहां पर हो जाएगा फोर्टी टू और यहां भी फोर्टी टू। अब इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा one sixty eight by two hundred ten. अब दूसरी संख्या लेते हैं माइनस टू बाई सेवन, तो ये माइनस टू बाई सेवन। अब सेवन को हमको ऐसे ऐसी संख्या से मल्टीप्लाई करना है या गुना करना है कि वो 210 आ जाए। तो पिछली बार की तरह हम यहां पर सेवन को छोड़ देंगे, सेवन को छोड़ के बाकी को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो बाकी जो बच गया फाइव टू थ्री, तो फाइव टू जा टेन, टेन थ्री जा थर्टी, तो ये हमारा हो गया थर्टी और यहां भी आ गया थर्टी और ये हो जाएगा minus sixty by two hundred ten. अब तीसरी संख्या लेते हैं माइनस वन बाई टू, तो ये minus one by two into two से कितना आ, किस संख्या को मल्टीप्लाई करें कि 210 आ जाए, तो ये one zero five, hundred five, तो यहां भी हो जाएगा हंड्रेड फाइव। तो ये हो जाएगा हमारा minus one hundred five by two hundred ten. अब चौथी संख्या है Minus one by three. तो ये माइनस वन बाई थ्री, तो इसको कितने से गुना करेंगे हम? सेवेंटी से, तो सेवेंटी बाई सेवेंटी, तो ये हो जाएगा minus seventy by two hundred ten. अब इस सभी का हर समान हो चुका है चारों का, तो अब कौन बड़ी है कौन छोटी है इसका निर्णय अंश के अनुसार होगा। अर्थात जिसका अंश सबसे बड़ा होगा वो सबसे बड़ी संख्या होगी और जिसका अंश सबसे छोटा होगा वो सबसे छोटी संख्या होगी। तो यहां हम देख रहे हैं अंश में है यहां पर one sixty eight, minus sixty, minus one zero five, hundred five और माइनस सेवेंटी। तो सबसे छोटी आ, हमारी कौन सी है? माइनस हंड्रेड फाइव। तो चूंकि बढ़ते क्रम में हमें लिखना है, आरोही क्रम में लिखना है, तो ये हो जाएगा minus hundred five by two ten is less than, इससे बड़ी कौन सी है? Minus seventy by two hundred ten. अब इससे बड़ी, इससे बड़ी हमारी हो जाएगी minus sixty by two hundred ten और इससे बड़ी यानी सबसे बड़ी हो गई one sixty eight by two hundred ten. Hence hundred minus hundred five by two ten कौन सी संख्या थी? ये वाली माइनस वन बाई टू। तो यहां हम लिख देंगे minus one by two is less than minus seventy minus one by three और ये minus sixty by two ten कौन थी? माइनस टू बाई सेवन और सबसे बड़ी हमारी हो गई फोर बाई फाइव। तो ये हमारा आरोही क्रम में सज गया। सबसे छोटी सबसे पहले है, उससे बड़ी, उससे बड़ी उसके बाद, उससे बड़ी उसके बाद और सबसे बड़ी ये है। हमारा आठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित परिमेय संख्याओं को अवरोही क्रम में लिखिए। क्वेश्चन नंबर सेवन में हमने देखा था आरोही क्रम में सजाना था, इसे हमें अवरोही क्रम में सजाना है, अर्थात घटते हुए क्रम में सबसे बड़ा पहले, सबसे पहले होगा, उससे छोटा होता चला जाएगा। तो इसका एक क्वेश्चन हम लेते हैं, आ, इसका कौन सा लें? सी नंबर। चलिए ये सी नंबर क्वेश्चन ले रहे हैं। Minus three by ten Seven by minus fifteen minus nine by twenty और माइनस एलेवन बाई थर्टी। तो सबसे पहले हमें इन सभी हर, सभी के जो हर हैं इसका लॉसवा निकालना होगा, यानी एलसीएम निकालना होगा। तो इनका हर है टेन, फिफ्टीन, ट्वेंटी और थर्टी। तो फाइव से हम पहले भाग देते हैं, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव सिक्स जा। अब टू से देते हैं, टू वन जा टू, थ्री, टू टू जा फोर, टू थ्री जा। आ, अब किससे जाएगा, थ्री से। तो ये वन वन टू वन, तो इसका लॉसा हमारा हो जाएगा five into two into three into two, अर्थात सिक्सटी। ये हो गया सिक्सटी। अब सभी का हर हमें सिक्सटी बनाना है। चलिए एक एक संख्या लेते हैं। Minus three by ten equal to minus three by ten. अब इसे हमें मल्टीप्लाई करना होगा सिक्स से, तो तब सिक्सटी होगा, तो सिक्स बाई सिक्स। तो ये हो गया minus eighteen, minus eighteen by sixty. अब दूसरा लेते हैं, seven by minus fifteen equal to, ये माइनस को ऊपर रखेंगे, स्टैंडर्ड फॉर्म में हम लोग मानक रूप में ऊपर रखते हैं माइनस को। ये आ, अब फिफ्टीन को कितने से मल्टीप्लाई करेंगे, फोर से, तो ये फोर, तो ये हो जाएगा minus twenty eight by sixty. अब थर्ड लेते हैं, तीसरी संख्या माइनस नाइन बाई ट्वेंटी, तो ये माइनस नाइन बाई ट्वेंटी और इसको मल्टीप्लाई करना होगा थ्री बाई थ्री से, तो ये हो जाएगा minus thirty six by sixty. अब ये फोर्थ है minus eleven by thirty equal to minus eleven by thirty equal to sorry ये इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू बाई टू से, तो minus twenty two by sixty. तो इसे घटते हुए क्रम में करना है, तो हम देखेंगे इसमें सबसे बड़ी कौन सी है। तो इस, इन सभी का हर तो बराबर हो चुका है, तो हमको अंश देखना होगा कौन सी अंश सबसे बड़ी है। तो यहाँ minus eighteen, minus twenty eight, minus thirty six और माइनस ट्वेंटी टू। तो इसमें हमारी सबसे बड़ी है minus eighteen. Minus eighteen by sixty ये सबसे बड़ी है। इससे छोटी हो जाएगी हमारी minus twenty two by sixty और इससे छोटी हो जाएगी minus twenty eight by sixty और इससे भी छोटी हो जाएगी minus thirty six by sixty. तो ये कौन सी थी संख्या? माइनस एटीन बाई सिक्सटी, ये थी माइनस थ्री बाई टेन। और इसके बाद माइनस ट्वेंटी टू वाली कौन थी? माइनस एलेवन बाई ट्वेंटी, हाँ, minus sorry minus eleven by thirty थे, माइनस एलेवन बाई थर्टी। और minus twenty eight by sixty वाली संख्या थी ये seven by minus fifteen, seven by minus fifteen. और जो सबसे छोटी है ये माइनस नाइन बाई ट्वेंटी। तो ये हमारा अवरोही क्रम में सज गया, आ, सबसे बड़े से छोटे की ओर। हमारा नाइन्थ क्वेश्चन है, निम्नलिखित परिमेय संख्याओं के बीच में तीन परिमेय संख्याएँ लिखिए। यहां दो दो परिमेय संख्याएँ दी हुई हैं तीनों में, और उनके बीच हमें तीन परिमेय संख्याएँ निकालनी है। हम अच्छी तरह जानते हैं कि किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के बीच अनंत संख्याएँ होती हैं, असंख्य संख्याएँ होती हैं, लेकिन प्रश्न में हमें सिर्फ तीन संख्याएँ निकालनी है। तो हम एक इसमें से एक प्रश्न लेते हैं, आ, ये लेते हैं बी वाला, नाइन बी। तो ये है माइनस वन बाई टू और टू बाई थ्री। इसके बीच हमें आ, संख्याएँ निकालनी है, तीन परिमेय संख्याएँ। तो इसके लिए हमें सबसे पहले इसका हर समान करना होगा। तो minus one by two equal to minus one by two into three by three, तो ये हो गया माइनस थ्री बाई सिक्स और ये two by three equal to two by three into ये टू बाई टू से मल्टीप्लाई करना होगा, तो ये हो गया फोर बाई सिक्स। तो दोनों का हर हमारा समान हो चुका है, इसका भी हर सिक्स है, इसका भी हर सिक्स है, और यहाँ माइनस थ्री है अंश में और ये फोर है। तो इसका बहुत आसानी से हम आ, तीन परिमेय संख्याएँ निकाल सकते हैं। पहले हम देखते हैं कि आ, इसके बीच कुछ संख्याओं को देखते हैं। वैसे तो अनंत संख्याएँ हैं, लेकिन कुछ संख्याओं को देखते हैं। Minus three by six, minus three by six इससे बड़ी हो जाएगी माइनस टू बाई सिक्स, इससे बड़ी हो जाएगी माइनस वन बाई सिक्स, इससे बड़ी हो जाएगी शून्य या जीरो, इससे बड़ी हो जाएगी वन बाई सिक्स, इससे भी बड़ी है टू बाई सिक्स, और इससे बड़ी है थ्री बाई सिक्स, और इससे बड़ी है फोर बाई सिक्स। तो हमें तो तीन ही चाहिए ना, इसलिए हमारी जो तीन संख्याएँ होंगी माइनस वन बाई टू, अच्छा ऊपर में लिखते हैं, अतः माइनस वन बाई टू और टू बाई थ्री के बीच तीन परिमेय संख्याएँ हैं, कोई भी तीन ले लें, minus two by six, minus one by six और वन बाई सिक्स, हो गई तीन हमारी। हमारे पास यहाँ पर बहुत सारे दिख रहे हैं, कोई तीन हमने ले लिया। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। इसमें एक प्रश्न मैं ले रहा हूं, आ, कौन सा, आ, टेन का बी। चलिए एक प्रश्न मैं हल कर रहा हूं, बाकी आपको स्वयं करना है। तो बी नंबर है हमारा है minus nine by ten plus twenty two by fifteen. जिस तरह से हम लोग भिन्न का जोड़ और घटाव करते हैं, ठीक उसी तरह से हम परिमेय संख्याओं का भी जोड़ और घटाव करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये दोनों हर का हम एलसीएम या लॉसा निकालेंगे। तो निकालते हैं टेन और फिफ्टीन। तो ये किससे देंगे हम भाग, टू से, आ, नहीं सॉरी टू से नहीं होगा, ये फाइव से जाएगा। फाइव टू जा फाइव थ्री जा, अब और नहीं जाएगा। तो ये लॉसा हमारा हो गया five into into two into three यानी थर्टी। तो ये हमारा एलसीएम आ गया थर्टी। तो टेन से इसको डिवाइड करते हैं, टेन थ्री जा थर्टी और यहाँ ट्वेंटी सेवन प्लस फिफ्टीन टू जा थर्टी और टू से फोर्टी फोर। अब यहाँ एक चीज हम ध्यान दे रहे हैं कि यहाँ इसका साइन माइनस है और इसका साइन 44 का साइन प्लस है, तो दोनों जो साइन है वो समान नहीं है, यानी असमान है। तो ऐसी स्थिति में हम घटाते हैं, सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो निश्चित रूप से बड़ी से छोटी को करेंगे। तो ये 44 से 27, तो ये हो जाएगा हमारा सेवन और ये थ्री से टू वन। अब चूंकि अब इसका सिन, आ, साइन क्या होगा, तो ऐसी स्थिति में साइन वही होता है जो बड़ी वाली संख्या की होती है। तो यहाँ 44 बड़ी है, इसी से हमने घटाया है, तो इसका साइन प्लस है, तो यहाँ पर प्लस होगा। लेकिन परंपरा के अनुसार शुरू में प्लस हम लोग नहीं लिखते हैं। तो ये हमारा आंसर आ गया सेवनटीन बाई थर्टी।
इसी तरह से हम बाकी जो प्रश्न हैं A number, C number, D number, इसे हल करेंगे।